आप देख रहे हैं Shri mahakal lok Tv.
नमस्कार, Shri mahakal lok Tv में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं आरती गहलोत। आइए नजर डालते हैं खास खबर पर।
केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने मीडिया के सवालों पर कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पहले दिन ही कहा था कि चुनाव की पराजय का प्रभाव सदन की कार्रवाई पर नहीं दिखना चाहिए और वही हुआ, जबकि विपक्ष ने सदन न चलाने का बहाना ढूंढा। जनता से जुड़े मुद्दों को न उठाना और उपराष्ट्रपति का अपमान करने का विपक्ष ने काम किया है।
देश के सामने एक सच्चाई आनी चाहिए कि विपक्ष का रवैया जो सदन के अंदर रहा, तख्तियां लाना, हंगामे मचाना, हुड़दंग मचाना और आनन फानन में केवल संसद का बहिष्कार करना। प्रधानमंत्री जी ने पहले दिन ही कहा था कि चुनाव की पराजय का प्रभाव चुनाव इसमें सदन में ना दिखे, उसको खामियाजा ना भुगतना पड़े, और वही हुआ। विपक्ष ने बहाना ढूंढा सदन ना चलने का, जनता से जुड़े मुद्दों को ना उठाने का और लगातार उपराष्ट्रपति जी का अपमान करने का। ये पहली बार नहीं, पहले राष्ट्रपति जी का किया, प्रधानमंत्री जी का बार-बार अपमान किया, संवैधानिक संस्थाओं पर बैठे लोगों को और संवैधानिक संस्थाओं को लगातार आलोचना करते रहे और उपराष्ट्रपति जी, उपराष्ट्रपति जी पर जो कुकृत्य विपक्ष के सांसदों ने किया और श्रीमान राहुल गांधी जी, एक पार्टी के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष, ऐसे कृत्य करने वाले को रोकने की बजाय फिल्म करना और उसका प्रचार प्रसार करना, ये अपने आप में दिखाता है कि विपक्ष का स्तर कितना गिर चुका है।
फिलहाल इतना ही। अधिक जानकारी के लिए आप बने रहे Shri mahakal lok Tv पर। नमस्कार।
आप देख रहे हैं Shri mahakal lok Tv.